Hello everyone and I welcome you all to our YouTube channel Civil Services Platform. तो आज के इस वीडियो में हम लोग modern history of bihar पढ़ेंगे, ठीक है। आ, हम लोग ancient history of bihar already complete कर चुके हैं। मिडिवल हिस्ट्री हम लोग modern history की बात कर लेंगे क्योंकि उससे क्वेश्चंस कम आते हैं और modern history बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और क्योंकि एग्ज़ाम का डेट भी आ गया है जो कि थर्टीथ ऑफ अप्रैल है, ठीक है, 30 अप्रैल 2022 को bihar civil, bihar public service commission का प्रीलिम्स एग्ज़ाम है, ठीक है। तो उसको देख करके हम लोग अभी modern history of bihar, अ, को ख़त्म करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आप लोग को ये, अ, आप लोग ये बता सकते हैं कि आप लोगों को ये जो, अ, पहले I was making hand written notes, तो फिर I try to make the made the, uh, P D F format notes for the modern history of bihar, तो आप लोगों को कैसा लग रहा हो वो बताइएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। अ, देखिए, bihar जो था वो बहुत ज़्यादा फेमस था कॉटन के लिए, टेक्सटाइल के लिए, सॉल्ट पीटर के लिए, इंडिगो के लिए, ठीक है, इसके लिए बहुत ज़्यादा फेमस था। तो फिर इसीलिए जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, जो यूरोपियन कंपनीज थे, वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे bihar में कि ये सब चीज़ का वो लोग ट्रेड कर पाए। अब सॉल्ट पीटर क्या है, तो ये के एन ओ थ्री है। और इंडिगो के लिए तो आपको पता है कि bihar was famous for indigo, ठीक है, bihar और बंगाल वाले रीजन। इंडिगो रिवॉल्ट होता है आपका, अ, वेस्ट बंगाल में, ठीक है। और फिर आपका यहाँ पर चंपारण सत्याग्रह होता है इंडिगो के कारण ही। फिर bihar was situated on one of the fertile regions of the world which is drained by the river Ganga. Bihar का लोकेशन भी बहुत अच्छा है कि एक तो ये फर्टाइल रीजन है, ऊपर से bihar जो उस समय उड़ीसा और झारखंड को भी कंप्राइज करता था, तो यहाँ पे मिनरल वेल्थ भी बहुत ही ज़्यादा था, ठीक है। There was immense mineral wealth with the bihar. इसी के कारण यहाँ पर यूरोपियन धीरे धीरे यहाँ पर भी आ गए। अब क्या हुआ कि सबसे पहले जो आए थे वो पोर्टुगीज़ थे। पोर्टुगीज़ जो थे वो दो तीन चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा ट्रेड करते थे, एक तो स्पाइसेस और टेक्सटाइल, ठीक है, टेक्सटाइल में स्पेशली कॉटन, ठीक है, ये पोर्टुगीज़। फिर ब्रिटिश जो थे वो आए, वो अपना पहला फैक्ट्री 1620 में आलमगंज पटना में लगाते हैं फॉर सॉल्ट पीटर, ठीक है। सॉल्ट पीटर ये यूज़ किया जाता है फूड प्रिजर्वेशन में और फूड कलरिंग में, और जो वेजिटेबल्स बनाते हैं हम लोग उसको थिकन करने में उस सूप को। और फिर इसका यूज़, अ, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड और फिर क्रैकर्स ये सब में भी होता है। ये जो फैक्ट्री बनाते हैं आलमगंज में, presently the East India Company at Gulzar Bagh is now turn into government printing press, जो कि अब जाकर के गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस में तब्दील हो गया है। फिर डच जो आते हैं वो कॉटन टेक्सटाइल में इंटरेस्टेड थे, सॉल्ट पीटर और फूड ग्रेन्स में। और जो डेन्स थे वो अपना फैक्ट्री बनाते हैं नेपाली कोठी पटना में, ठीक है। अगर क्वेश्चन आता है कि who has made the factory at Nepali Kothi Patna, तो वो डेन्स थे। आगे देखते थोड़े डिटेल में, that the first European company to enter in Bihar वो थे पोर्टुगीज, ठीक है। फिर Hooghly was the first place in the region where the Portuguese establish the factory in 1579 और 80 when the emperor Akbar gave permission to a Portuguese captain Pedro Tavares, ठीक है। ये कैप्टन है पेड्रोस टेवर्स, और कौन दिया इनको परमिशन? एम्परर अकबर दिए थे। कहाँ पर बनाने के लिए? हुगली में। कौन? तो पोर्टुगीज को। कब? तो ये, अ, 1579 से 80। ये सब इंपॉर्टेंट है जो जो यहाँ पे अंडर मतलब मार्क किया गया है। फिर they built a convent and a church in Bandel which was the first Christian church in Bengal, और जिसे अभी हम लोग बंडेल चर्च कहते हैं, ठीक है। ये था पोर्टुगीज़ के बारे में। फिर जो ब्रिटिश थे वो सेकेंड यूरोपियन थे जो कि आते हैं पटना, ठीक है, मतलब बिहार में आते हैं, और वो फैक्ट्री स्टैब्लिश करते हैं आलमगंज में 1620 में, पर फिर वो बंद हो गया 1621 में। फिर जा कर के 1651 में ब्रिटिश गवर्नमेंट, गवर, सॉरी, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है वो रिवाइव करते हैं वो फैक्ट्री को, जो अभी गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस में तब्दील हो चुका है गुलजार बाग में। फिर जो डच ईस्ट इंडिया कंपनी है they also establish the factory at Patna, ये भी पटना में अपना फैक्ट्री स्टैब्लिश करते हैं 1632 में, which is now the place for the Patna college. अभी पटना कॉलेज यहीं पर है। कहाँ पर? जहाँ पर डच ईस्ट इंडिया कंपनी अपना फैक्ट्री स्टैब्लिश किए थे, कब? 1632 में। फिर डेन्स ईस्ट इंडिया कंपनी ये अपना फैक्ट्री स्टैब्लिश करते हुए नेपाली कोठा पटना में 1774 में, ठीक है। 1774 मतलब कि आपका रेगुलेटिंग एक्ट के जस्ट बाद, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं बैटल ऑफ बक्सर, क्योंकि बैटल ऑफ बक्सर ही आने से मतलब ये जो युद्ध हुआ था इसी की वजह से, अ, अ, उसके बाद दीवानी राइट्स जो था वो देना पड़ गया हम लोग को बंगाल, मतलब ब्रिटिश को, ठीक है। जिससे कि अब यहाँ पर जो जितना भी ट्रेड था वो अब वो लोग करता, कौन? वही ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। और इससे हम लोग एक और चीज़ हुआ था कि मिसयूज़ ऑफ दस्तक, ये भी एक फेनोमेना था। फिर देखिए British won the battle led by Hector Munro, जो बैटल था वो हेक्टर मुनरो ब्रिटिश के तरफ से लड़े थे, लड़ा था against the combined army of the Mughals under Shah Alam two. देखिए इंडिया के तरफ से तीन लोग थे, इंडिया के तरफ से तीन लोग थे, इंडिया का तो कॉन्सेप्ट था नहीं, जो भी मतलब हम लोग की तरफ से तीन लोग थे। एक थे आपके शाह आलम जो मुग़ल बादशाह थे, फिर थे मीर कासिम, ठीक है, जो कि बंगाल के नवाब थे, और एक थे शुजा उद्दौला जो कि अवध के नवाब थे, ठीक है, अवध के नवाब। ये तीनों थे इस तरफ से। और इस तरफ से जो थे ब्रिटिश के साइड से वो तो हेक्टर मुनरो थे, ठीक है। इस टाइम, अ, रॉबर्ट क्लीव, क्लाइव जो थे वो जा चुके थे।
फिर two separate treaties were signed at Allahabad with the Mughals on twelfth August 1765 सत्रह सौ पैंसठ बारह अगस्त को हम लोग ब्रिटिश के साथ दो ट्रीटी साइन करते हैं इलाहाबाद में से, हम लोग ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद भी कहते हैं। पहला with the Nawab of Awadh on 16 August 1765, Mughals and Nawab of Bengal lost their effective control of the province of the Bengal constituting the present day West Bengal. ठीक है, उड़ीसा, बिहार, झारखंड एंड बांग्लादेश, ये सब जगह का जो दीवानी राइट्स था अब खो चुका था ये लोग। अब ये जो इफेक्टिव जो कंट्रोल था वो पास हो गया था ब्रिटिश के पास। And the company got the Diwani rights of the provinces for the collection of revenue. अब जो यहाँ पे जो ये लोग वहाँ से रिवेन्यू कलेक्ट करता वो सारा राइट अब कंपनी के पास चला गया। अब फिर दूसरा क्या था कि Nawab Awadh has to pay huge reparation, मतलब अब लोग वो लोग को वॉर इंडेमनिटी पे करना था वापस कि आप लोग जितना मेरा नुकसान कर दिए लड़ाई में आप हम लोग को वो पैसा वापस कर दीजिए। ठीक है, नवाब ऑफ अवध अब पैसा वापस करेगा British East India East India company को। अब क्या होता है कि 1770 और सत्रह सौ सेवनटीन एटी थ्री में जाकर के बिहार और बंगाल फेमाइन होता है। In 1783 when a famine struck again, अब दोबारा फेमाइन आता है, then the governor general of of India Warren Hasting मतलब ordered for the massive dome shaped granary at Golghar. ठीक है, गोलघर जो पटना में वहाँ पर एक मैसिव बड़ा सा वहाँ पे ग्रैनरी बनता है कि हाँ वहाँ पे अनाज रखा जाएगा। तो गोलघर कौन बनाया था, ये क्वेश्चन आ सकता है कि it was made by captain Jones Gadsden in 1786। ठीक है, कौन बनाया? Captain James John Gadsden in 1786। फिर परमानेंट सेटलमेंट ऑफ जमींदारी सिस्टम, हम लोग तो जानते हैं कि परमानेंट सेटलमेंट भी आ, छोड़ा नहीं हम लोग को। ठीक है, ये 1793 में इसे इंट्रोड्यूस किया गया था। ठीक है, 1793 में इसे इंट्रोड्यूस किया गया था। कौन किया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस किया था। ये किसका आइडिया था? तो ये जॉन सोर का आइडिया था। ठीक है, it was the idea of John Shore. तो ये इम्प्लीमेंट कहाँ किया, कहाँ कहाँ किया गया? तो इसे इम्प्लीमेंट किया गया बंगाल में, उड़ीसा में, डिस्ट्रिक्ट ऑफ बनारस और some some northern district of Madras. ठीक है, ये पूछ सकता है क्योंकि आप लोगों को, हम लोग को लगेगा कि हाँ ज़मींदारी सिस्टम तो साउथ में जाएगा नहीं, पर वो गया। ठीक है, वो नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट ऑफ मद्रास तक में भी वो था। It was the idea of John Shore. ये ज़मींदार को ना ज़मीन का मालिक बना दिया। अब क्या ज़मींदार क्या करते थे, मतलब जैसे ब्रिटिश कोई ज़मीन दिया तो फिर ज़मींदार भी अपना वो चेला लगा दिया कि हाँ भाई वहाँ से तुम हमको कलेक्ट करके पैसा देना। इससे क्या होता था ना कि बहुत सारा लोग रहता था और जिसके कारण जो फार्मर्स था वो बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट होता था। तो उसमें ज़मींदार को क्या, जैसे कि वन बाई इलेवन, मतलब अगर वो ग्यारह रुपया कमा रहा है, ठीक है, हाँ, मतलब ग्यारह रुपया ब्रिटिश को पता है कि हाँ ग्यारह रुपया है, पर ये ज़मींदार अब कितना चार्ज करेगा, ये तेरह रुपया चार्ज करेगा, क्योंकि इसको भी तो कमाना है ना। ये तेरह पर ये फिर जो देगा ये चौदह रुपया देगा, और जो इतना पैसा लेगा तो फिर जो इसे एक्सप्लॉइट कौन होगा, तो ये तो पीजेंट ही एक्सप्लॉइट होंगे, ठीक है। इसमें जो है कि टेंथ पार्ट जो है इसका वो तो ये ले लेता है ब्रिटिश। ज़मींदार भी अपने आप को तो होशियारी समझता है, वो बोलता है कि हम तो एक तो लेंगे ही और इधर से दो हमको मिल रहा है, ठीक है, तो तीन परसेंट तीस परसेंट मेरा कमीशन है, ठीक है। ऊपर से फिर इधर एक तो कोई उधर का आ, गुंडा होगा वो लोग भी लेता ही होगा। तो फिर इसमें क्या था, the rise of absentee landlordism और मनी लेंडर बढ़ जाता कि हाँ अगर किसान कर्ज नहीं दे पा रहा है तो वो गया दूसरे के पास, मतलब जो वहाँ पे मेन हेड होगा, जो थोड़ा अमीर आदमी होगा उसके पास गया और वहाँ से पैसा लिया और एक तरह से वो बंधुआ मजदूर बन गया वहाँ पर। फिर बाद में 1885 में वहाँ पर बंगाल टेनेंसी एक्ट पास होता है, ठीक है, which define the right of the tenant, ठीक है, कि वो जो वहाँ जो टेनेंट है, आप जो जो हम लोग के हम लोग के तो इलाका में इसे भौलीदार कहते हैं कि वो लोग जो काम कर रहा है, आप लोग मतलब उन लोग का अधिकार भी है कुछ ना, तो उसको भी आप रिकग्नाइज कीजिए। तो ये था। अब होता है रिवॉल्ट ऑफ 1857 इन बिहार। जो बिहार का रिवॉल्ट था 1857, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। इस टाइम गवर्नर जनरल जो थे वो थे लॉर्ड कैनिंग, और ये स्टार्ट जो होता है वो देवघर डिस्ट्रिक्ट से होता है, ठीक है, झारखंड का देवघर डिस्ट्रिक्ट। और यहाँ पर कहाँ पर, यहाँ पर ये रोहिणी में स्टार्ट हुआ था। ये 12 जून को स्टार्ट हुआ था at the headquarters of thirty second infantry regiment. तीन जुलाई 1857 को ये पटना में पीर अली नाम के बुक सेलर के द्वारा किया गया था। 25 जुलाई 1857 में ये दरभंगा में स्टार्ट हुआ, जिसके का जिससे कि ये वाइड स्प्रेड होने लगा, ये जो रिवॉल्ट था बहुत ज़्यादा फैलने लगा। इसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट आगे बढ़कर के जो है ना वो बाबू कुंवर सिंह, ठीक है, हम लोग इन्हें वीर कुंवर सिंह भी कहते हैं, जगदीशपुर के राजा है। ये आरा को ऑक्यूपाई किए and he also defeated the British with Nana Sahib at Azamgarh, ठीक है। जो मेंस हम लोग जब देंगे ना, मतलब देते हैं, तो फिर जो कुंवर सिंह हैं उनके बारे में हम लोग को बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ना पड़ता है, मतलब वो कहाँ से मतलब वो स्टार्ट किए, फिर वो आजमगढ़ गए, वहाँ उन्हें क्या मिला, उपाधि भी मिला था, ठीक है। फिर आते आते उनका जो देहांत हो गया, ठीक है, वो सब हम लोग को बहुत ज़्यादा डिटेल में करना पड़ेगा। So after the prelims I will try to upload the notes, ठीक है। फिर क्या होता है, administrate administration of Bihar by the British company, by the company. अब क्या होता है कि बिहार में एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था कंपनी का। Then East India Company created a post of the deputy governor to administer Bihar, ठीक है। राजा राम नारायण और Sitab Roy were the deputy governors after the battle of Buxar. मतलब बैटल ऑफ बक्सर जीतने के बाद बिहार में ये लोग दो आदमी को नियुक्त किए, एक थे राजा राम नारायण, एक थे सीताब रॉय, ठीक है, जो कि बिहार के डेप्यूटी गवर्नर बने। फिर revenue council at Patna was constituted in 1770।
And it was later replaced by the revenue chief of Bihar in 1781 ठीक है। When Delhi became the capital in 1911, 1911 में दिल्ली को कैपिटल बनाया गया था, ठीक है। और इस और क्या हुआ था कि आ, जो कैपिटल जो पार्टीशन ऑफ बंगाल था उसको भी ख़त्म कर दिया गया था। And the province of Bihar and Orissa was carved out of the Bengal making Patna its capital. और बिहार और उड़ीसा को भी अलग कर दिया गया और पटना को उसका कैपिटल बना दिया गया। 22 मार्च 1912 को बिहार को कंस्टिट्यूट किया गया और हम लोग 22 मार्च को ही बिहार डे मनाते हैं। फिर बिहार ब्रिटिश के द्वारा बहुत सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को इस्टेब्लिश किया गया, जिसमें कि थे था Patna college, Patna science college, Bihar college of engineering, Prince Wales medical college, Patna veterinary college. और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट फिर बाद में आकर के 1935 में बिहार को फिर दो पार्ट में डिवाइड करता है, ठीक है। एक था बिहार, एक था उड़ीसा, ठीक है। और जो 1912 का था वो बिहार को बंगाल से अलग करता है, ठीक है। तो आज हम लोग इतना ही देखेंगे। आगे वाले लेक्चर में हम लोग होम रूल लीग और फिर चंपारण सत्याग्रह और रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ ये सब देखेंगे, ठीक है। तो अगर आपको ये मेरा एफर्ट्स अच्छा लग रहा हो तो फिर आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं ताकि ये कंटेंट और भी लोगों तक पहुंचे, क्योंकि अगर आप लाइक कीजिएगा तभी यूट्यूब हमारे कंटेंट को सपोर्ट करेगा और आगे बढ़ाएगा, ठीक है। और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और जो भी आपके friends BPSC, JPSC, Jharkhand SSC का प्रिपरेशन कर रहे हैं उन लोगों के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। तब तक पढ़ते रहिए। Thank you so much.